शात्रोव इस वीडियो के माध्यम से जो व्यकरंड देखनेवाले हैं उसका नाम है संधी तो यहाँ पर हम संधी की परिभाशा देखनेवाले हैं उसके भेत देखनेवाले हैं और देखो यहाँ पर संधी की परिभाशा दी हैं वो है दो समिपवर्ती वर्णों के परसपर मेल से जो विकार याने परिवर्तन उत्पन होता है उसे संधी कहते हैं देखो समास और संधी में क्या फर्ख है समास याने दो शब्दों का मेल और संधी याने दो वर्णों के मेल से दो समिपवर्ती याने निकट के जो नजदिक के वर्ण है वो एक दुसरे से जोड़े जाते हैं तब संधी कहलाते हैं वर्ण तो वर्ण आपको पता है वर्ण में क्या होता है स्वर और व्यंजन यह वर्ण में आते हैं तो यहाँ पर देखिए एक उधारन दिया है उस उधारन के द्वारा हम संधी किसे कहते हैं वो समझाते हैं देखो यहाँ पर विद्या धन अर्थी शब्द क्या है विद्या धन अर्थी तो शब्द बनता है विद्या यहाँ पर देखिए विद्या यहाँ पर द्या में कौन सा स्वर चिपा है आका स्वर चिपाए बराबर है देखो यहाँ पर इस शब्द में जो स्वर चिपाए वो अ है तो इन दोनों को यह दो स्वर एक दूसरे से मिलते हैं और शब्द बनता है विद्यार्थी तो यह संधी विच्छेत, संधी विच्छेत अलग अलग लिखा है और यह जो शब्द बनता है वो क्या है संधी, देखो इस दुसरे उधारण में देखिए, पुस्तक धन आलए, यहाँ इस कव में अका स्वर्चिपा है और यहाँ पर आ है, तो दोनों मिलकर यहाँ की शब्द बना है, पुस्तकाले, तो संधी क्या बनी, पुस्तकाले, तो पुस्तक धन आलए, यह क्या है, संधी विच्छेत कहलाता है, तो देखिए, संधी के तीन भेद होते हैं, कितने भेद होते हैं संधी के, तीन भेद होते हैं, पहला है स्वर संधी, दुसरा है व्यंजन संधी, और तीसरा है विसरग संदी, ऐसे तीन भेद संदी के होते हैं, तो आज हम जो संदी के भेद देखने वाले हैं, उसमें स्वर संदी के बारे में देखने वाले हैं, तो चलिए देखते स्वर संदी के भेद के बारे में भी, हमने देखा कि संदी के तीन भेद हैं, उसमें से स्वर संदी, दुसरा है वञजन संदी और तिसरा है विसरग संदी तो हम अब स्वर bias संदी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे. तो यहाँ पर देखिए उसकी परिभशा. दो स्वरों के मिलने से होने वाले विकार को स्वर संदी कहते हैं. होने वाले याने परिवर्तन दो स्वरों के मेल से स्वर पता है आपको ग्यार स्वर हैं तो इन दो स्वरों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है जो परिवर्तन शब्दों में उत्पन्न होता है उसे ही स्वर संधी कहा जाता है तो स्वर संधी के भी पाच भेद हैं स्वर संधी के कितन वाहे आयादी संदी तो हम इस वीडियो के द्वारा दो भेदों की जानकरी लेने वाले हैं संदी स्वरसंदी के दो भेदों की जानकरी लेने वाले हैं एक है पहली है दिर्गसंदी और दुसरा गुनसंदी इसके बारे में जानकरी लेंगे और जो बाकी बचे हुए संदी है स्वर संधी के जो भेद है वो हम अगले वीडियो में जानकार रिप्राप तक देखो यहाँ पर स्वर संधी का पहला भेद जो है वो है दिर्ग संधी दिर्ग संधी मतलब बड़ा दिर्ग का मतलब क्या है बड़ा तो यहाँ पर dेखी éta यहाँ पर A, E और U है अ, E और U के साथ अगर दिर्गस्वर आता है तो जो बनने वाला संधी जो बनेगी वो इस तरह से बनेगी A का स्वर हो जाएगा, E का स्वर हो जाएगा और U का स्वर हो जाएगा यह सभी दिर्गस्वर है यहाँ पर कुछ उधारनों के द्वारा हम देखते हैं भाव धन अर्थ यहाँ पर जो अंतिम वर्ण है वो क्या है वो है इसमें कौंसा स्वर चिपा है और कास्वर चिपा है तो देखिए इसमें अ कास्वर चिपा है और इसमें कौंसा स्वर है अ कास्वर है तो दोनों को मिला कर क्या बनेगा यहाँ भी अ है यहाँ भी अ है तो दोनों को मिला कर क्या बनेगा आका स्वर बनेगा क्या बनेगा आ का स्वर बनेगा तो यहाँ पर शब्द बना है भावार्थो देखो दुसरा उधारण है हीम जोड अले हीम धन अले तो इसका क्या बनेगा देखिए हीम अले बराबर है हीम अले शब्द बनेगा देखिए हीम अले क्योंकि यहाँ पर ओ है औ का स्वर है और यहाँ पर आ है तो दोनों के जोड से क्या बनेगा आ दिर्गस्वर ही बनेगा यहाँ पर ओ है और आ से मिला है तो दिर्गस्वर कौन सा है आ का है आ ही यहाँ पर आएगा हीमाले शब्द बनेगा संदी बनी है हीमाले और संदी तो दोनों को जोड़ कर क्या बनेगा महाशय इस ह को आका स्वर लगेगा और शब्द बनेगा महाशय गीरी धन इश यहाँ पर यहाँ भी यहें तो यह दोनों कोंसा यहाँ पर पहली यहाँ चोटी एका स्वर है यहाँ पर बड़ाई का स्वर है तो दोनों को मिला कर क्या बनेगा बड़ाई तो यहाँ पर शब्द बनेगा गिरिश शब्द इस तरह से बनेगा बड़ी एकी मात्रा यहाँ पर दी जाएगी तो शब्द बनेगा गिरिश यहाँ पर देखो मत धन अनुसार तो यहाँ अकस्वर है, यहाँ भी अकस्वर है तो शब्द बनेगा मतानुसार दिर्गस्वर आप ध्यान में रखिए कौन-कौन से हैं आ, ई और उ इसे ही दिर्गसंधी कहा जाएगा यह अगर ऐसे संधी बनती हैं, ऐसे शब्द अगर बनते हैं तो वो कौन से होंगे? दिर्गसंधी के उदारन है यहाँ देखो वदूत्सव इसमें दुसरे उ की मात्रा लगी है, दुसरा उ का स्वर चिपा है यहाँ पर उ है, पहला चोटा उ है तो यहाँ पर शब्द बनेगा वदूत्सव देखिए, दयाधन आनंद यहाँ भी आ है, तो शब्द बनेगा दयानंद यहाँ देखिए, परिक्षा शा में आ का स्वर चिपा है, और यहाँ अ है तो अ और आ मिलकर आ ही बनेगा परिक्षार्थी शब्द बनेगा परिक्षार्थी रजनी, धन, इश, बनेगा शब्द बनेगा रजनीश मही, धन, इश, यहाँ भी बड़ी की मात्रा है यहाँ बड़ी ही है, तो शब्द बनेगा महीश वच्चो ध्यान में रखना है, सिर्फ बड़ी, बड़ा ही स्वर आएगा इसमें, आ, इ, और, उ यहाँ अगर होगा, तो यहाँ कौन सी संदी है, दिर्गसंदी ही कहलाएगी तो यहाँ हमारा यह दिर्गसंदी, यह पुरा होता है अब देखते हैं गुन संदी, देखो स्वर संदी का दुसरा भेध है गुन संदी, इसमें अगर ए, ओ, अर, यह अगर हो रहे हैं संदी करते वक तो यह समझेगा गुन संदी का उधारन है तो यहाँ पर देखिए नर्धन इंद्र दिर्गसंदिर में हमने देखा कि वो निकट के थे जो दो स्वर एक दुसरे के साथ मिल रहे थे वो निकट के स्वर थे पर अभी यह निकट के स्वर नहीं है यह दूर दूर के स्वर है तो यहाँ पर A का है और यहाँ पर E का है दोनों में अंतर बहुत है A और E तो यह तोनों जब मिलेंगे तब क्या होगा A का स्वर हो जाएगा तो यहाँ पर नरेंद्र शब्द बना है देखो यहाँ पर A का स्वर लगा है तो शब्द बना नरेंद्र A और E मिलकर A बनते हैं तो यहाँ पर शब्द बना नरेंदर दूसरा है सूरधन इश यहाँ भी वैसे ही होगा A और E मिलकर क्या बनेंगे? A का स्वर बनेगा तो यहाँ शब्द बनेगा सुरेश देखो लंका धन इश यहाँ पर A हैं और यहाँ E हैं तो क्या बनेगा आ और ई मिलकर ए बनेगा तो शब्द बनेगा लंकेश देखो यहाँ पर अ है यहाँ उ है और अ और उ मिलकर क्या बनता है ओ का स्वर बनता है यहाँ ओ का स्वर है यहाँ इस शब्द में उ है तो क्या बनेगा O का स्वर بنेगा तो शब्द بنेगा परूपकार यह द्हान में रखो कुछ नियम है संदी करते हो समय गुन संदी के भी नियम है अगर O और R मिलते हैं तो A बनता है A और E मिलता है तो भी A ही बनता है O और O मिलता है तो O बनता है अ और बड़ा उ मिलता है तो ओ ही बनता है तो यहाँ पर देखिए नर धन इश यहाँ क्या बनेगा अब यहाँ पर अ है और इ है पहले ही उधारन जैसे हैं तो यहाँ बनेगा नरेश यहाँ पर देखिए छटा उधारन है यथा धन उचित यहाँ आ का स्वर है यहाँ उ का स्वर है तो आ और उ मिलकर बनता है तो शब्द बनेगा यतोचित देखिए महा धन उच्छव आ और उ मिलकर क्या बनेगा महोच्छव यहाँ देखिए, राजा धन इंद्र तो यहाँ इ है, यहाँ आ है आ और इ मिलकर क्या बनते हैं? ए बनता है, तो शब्द बनेगा राजेंद्र देखिए, और जो है, और कैसे बनता है? यहाँ राजा शब्द है, और रिशी राजा अंत में क्या है आ स्वर है और यहां रू का स्वर है री का स्वर है तो राजा यहां आ और री मिलकर अर का चर्ण होता है तो शब्द बनेगा राजर्शी शब्द बनेगा राजर्शी यहाँ देखिए जो अर लगाया जाएगा वो यहाँ पर रफार के द्वारा लगाया जाएगा देव धन रिशी तो यहाँ पर होगा देवर्शी तो यहाँ होगा देवर्शी देखो देवर्शी अर अर का उचर्ण यहाँ पर होता है तो यह हुआ हमारा गुन संधी तो स्वर संधी का तिस्तरा जो भेद है वो है वृद्धी संधी वृद्धी संधी किस तर से होती है देखिए इसमें अई और अउ अगर संधी करते समय अई और अउ ऐसे स्वर लगाई जाए तो यह रुद्धि संधी कहलाएगी तो देखिए यहाँ पर एक धन एक यहाँ पर देखवाँ तिमु अरन जो है वो है क, क में अ का स्वर चिपा है और यहाँ पर ए है तो अ और ए मिलकर क्या होते हैं? अए होता है तो यहाँ पर शब्द बनेगा एक का एक पर आ का स्वर है, यहाँ अए है तो आ और ए मिलकर क्या बनते हैं? अए ही बनेगा महा महेश्वर्य आ और ए मिलकर अए ही बनेगा इसलिए यहाँ पर शब्द बनेगा महेश्वर्य देखो, सदा एव सदा धन एव तो आ का स्वर है, यहाँ A है, तो यह दोनों मिलकर आ की मात्रा यहाँ पर लगेगी शब्द बनेगा सदैव, यह ध्यान में रखिए, तथा धन एव, यहाँ A का स्वर है, यहाँ A का स्वर है, तो शब्द बनेगा तथैव धान में रखिए यहाँ अए हैं यहाँ अए हैं अए हैं जहाँ जहाँ आपको ऐसे शब्द नजर आएंगे वो क्या होंगे रुद्धि संधी के उधारण होंगे धन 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 अईश्वर्य धन जोड अईश्वर्य तो शब्द बनेगा धन अईश्वर्य देखिए यहाँ पर वन धन अउशत तो शब्द बनेगा वन अउशत कैसे देखिए देखो यहाँ पर अ का स्वर है और यहाँ अ का स्वर है तो दोनों मिलकर क्या बनेंगे बड़ा स्वर जो है वही बनेगा अउ वन अउशत शब्द बनेगा वन अउशत महा धन अउशत यहाँ पर बड़ा स्वर कौन सा है अउ अउ का है जब जब अउ यहाँ यहाँ पर दिर्गसंदी मतलब यहाँ पर रुद्धी संदी करनी है तो हमें क्या करना है बड़ा जो स्वर है यहाँ पर अउ अउ ही बनता है तो अउ ही लगेगा महाउशद इस हा को क्या बन लगेगा हउ का स्वर लगेगा तो शब्द बनेगा महाउशद देखो यहाँ पर परम धन अउशद यहाँ अ है इस म में अ का स्वर छिपा है यहाँ अ है तो शब्द बनेगा परमौशद देखो यहाँ पर अ हैं और अई हैं तो शब्द बनेगा मतेक्य यहाँ पर देखो दन्त धन ओष्ठ अ और ओ मिलकर क्या बनेंगे दन्त ओष्ठ नियम देखिए क्या है अ और यहाँ ए हैं बनता है अई यहाँ आ हैं यहाँ अई हैं बनता है अई आ हैं ए हैं बनता है अई देखो सदयव शब्द बना है यहाँ पर था हैं ए हैं तो तथैव धन न है अई हैं बनता है धनैश्वर्य यहाँ वन अउशद न हे अउ हे क्या बना नव वनवशत महाधन आउशत महवशत परमवशत मतधन आईक्य मतईक्य दंतधन आउश्थ दंतवश्थ तो यहाँ पर हमारा जो रुद्धिसंदी है वो समाप्त होता है रुद्धिसंदी में हमने देखा कि अ और अ का स्वर बनता है तो यहाँ पर यन संधी में य व और र ऐसे स्वर बनते हैं देखिए अती धन अधिक इससे इनके मेल से ती यहाँ पर एका स्वर है और यहाँ अ है इके स्वाद भिन्न स्वर है अ का स्वर है तो यहाँ बनेगा अत्यधिक, शब्द इस तरह से बनेगा अत्यधिक, देखो अत्यधिक इ और अ मिलकर क्या बनेगा, यहाँ पर य आएगा, य आया है और उसका तो आधा हुआ है तो शब्द बना है अत्यधिक यहाँ देखिए अति, आचार यहाँ E है और यहाँ A है यहाँ यहाँ पर है तो शब्द बनेगा अत्याचार प्रति एक यहाँ E का स्वर है यहाँ A है तो क्या बनेगा प्रतिक शब्द बनेगा प्रतिक प्रति एक प्रतिक यहाँ देखाओ सू धन आगर सू, धन, आगद यहाँ उ का स्वर है यहाँ आ है तो बनेगा व उ और आ जोड़कर बनते हैं व तो यहाँ शब्द बनेगा स्वागद देखो इ, अ मिला त यहाँ पर य इ, आ मिला य इ, ए मिला यहाँ पर यहुआ तो यहाँ पर देखो उ और आ मिल रहा है तो व बनता है स्वागत यहाँ अनु धन अई शब्द बनेगा अनवय क्या शब्द बनेगा अनवय याने देखो यहाँ उ है यहाँ अ है दोनों के मेल से शब्द बनता है अनवय व उ और अ जोड़कर बनेगा व और यह जो न है वो आधा हो जाएगा देखो यहाँ पर प्रतीधन उपकार से बनेगा प्रत्यूपकार नियम से इसको मिला कर देखिए प्रत्यूपकार कैसे बना है यहाँ ए है यहाँ उ है तो दोनों के मेल से त्य यहाँ पर य आया है और यह जो त है वो आधा बना है प्रत्युपकार शब्द हुआ है अनुधन एशन यहाँ उ है यहाँ ए है तो क्या बनेगा व अन्वेशन शब्द बनेगा अन्वेशन देखिए यहां मात्रू धन अग्या तो त्रू यहां पर री की मात्रा है री की मात्रा और यहां आकास्वर है तो बनेगा र देखो यहां पर मात्राद्या यहां पर शब्द बनेगा मात्राग्या यहां देखो पित्रू धन अग्या पित्रुधन आग्या, पित्राग्या देखो यहाँ पर र का स्वर है त र, त र, त तो यहाँ र का स्वर आता है पित्रुधन आग्या, पित्राग्या, मात्रुधन आग्या, मात्राग्या देखो सुधन अच्छ, सुधन अच्छ, यानि क्या होता है स्वच्छ देखिए सू इसमें उ का स्वर है और यहाँ अ है तो शब्द बनेगा स्वर्च तो यहाँ पर हमारा यन संधी पुरा होता है स्वर्चंधी का पाच्वा भेध हम देखेंगे जो है आयादी संधी देखिए यहाँ पर ए धन अ मिलकर बना अय अय धन अ मिलकर आय बनता है अ धन इ मिलकर आय बनता है ओ धन अ मिलकर आय बनता है अव धन अ मिलकर आय बनता है तो बहुत ही साधे तरीके से यह शब्द रहते हैं देखिए ने धन अ क्या बनेगा नयन नय धन अन नयन शब्द बनता है यहाँ देखिए नय धन अक यहाँ पर क्या बना है आय बना है तो शब्द बनेगा नयक शब्द क्या बनेगा नयक नय धन इका यहाँ पर आई है आई शब्द बन रहा है अए धन इ मिलकर आई बनता है तो यहाँ पर क्या बनेगा नाई का शब्द बनेगा नाई का इस न को आ का स्वर जोड़ा जाहेगा और नाई का शब्द बनेगा पो धन अन यहाँ पर अव हैं तो यहाँ शब्द बनेगा पवन पो का क्या होगा प होगा पव धन अक पव का क्या बनता है आव पव यहाँ धन अ मिलकर आव बनता है तो यहाँ शब्द बनेगा पावक देखिए यहाँ पर यह जो आयादी संदियें बहुत ही साधे तरीके के शब्द रहते हैं यहाँ आई आई आव आव आईसे अगर शब्द बन रहे हैं तो यहाँ पर आयादी संदियें होती हैं